स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Swati में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फसल चक्र पे आप किस तरह से यानी Crop Cycle पर आप किस तरह से एक tlm या मॉडल या चार्ट को तैयार करेंगे। अगर बात की जाए DElEd सेकेंड सेमेस्टर या फिर बीएड की, क्योंकि जो फसल चक्र है ये साइंस सब्जेक्ट का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ये आपका s.st यानी सामाजिक अध्ययन, पर्यावरण अध्ययन और विज्ञान विषय यानी साइंस में देखने को मिलता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि फसल चक्र होता क्या है, फसलों के प्रकार कितने होते हैं, कौन से मौसम में कौन सी फसल देखने को मिलती है। यहाँ पर हम एक ट्रिक के माध्यम से भी चीज़ों को समझेंगे, उसके बाद हम अपने tlm या मॉडल को लेकर के बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को फसल चक्र को लेकर के। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फसल चक्र क्या है, आओ चर्चा करें हम इस पर। अपने गांव तथा आसपास की फसलों को देखें, ये आपके लिए कहा गया है। कुछ दिन पहले जिस खेत में धान की फसल लहलहा रही थी, आज उसमें मटर व चना बोया गया। पहले जिस खेत में चने की फसल थी, बाद में उसमें उड़द और ज्वार बोया गया। आलू की फसल के बाद मक्के की फसल बोई गई। तो यहाँ पर एक चीज़ बताने की कोशिश की गई है कि किस तरह से पहले कुछ बोया गया, उसके बाद कुछ और फसल बोई गई। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ तथ्यात्मक चीज़ें थी। आगे हम देखेंगे Crop Cycle है क्या, फसल चक्र है क्या। फसल चक्र की बात की जाए तो एक ही खेत में निश्चित समय में निश्चित फसलों को अदल बदल कर बोना फसल चक्र कहलाता है। ठीक है, इसकी परिभाषा से आप समझ पाए होंगे कि अगर कोई खेत है हमारे पास, उसमें निश्चित समय में निश्चित फसलों को अदल बदल कर जब हम बोएंगे तो वो फसल चक्र यानी Crop Cycle कहलाएगा। फिर प्रश्न आता है, क्या सभी फसलें एक ही समय में बोई जाती हैं? तो आओ हम इस पर चर्चा करेंगे। फसलें पानी व तापमान की आवश्यकता अनुसार अलग-अलग समय में बोई जाती हैं। ऋतुओं के आधार पर फसलों को तीन वर्गों में बांटा गया है। तो यहाँ पर देखिए, ऋतुओं के आधार पर फसलों का वर्गीकरण तीन तरह से, खरीफ की फसल, रबी की फसल और जायद की फसल, ये तीन प्रकार की फसलें देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर पहली फसल दी है खरीफ की फसल। अगर हम बात करें खरीफ की फसलें, तो ये फसलें वर्षा ऋतु यानी जुलाई अगस्त के प्रारंभ में बोई जाएंगी तथा जाड़े के प्रारंभ यानी अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती हैं। इनको अधिक पानी की आवश्यकता होती है, जैसे धान हो गया, ज्वार, बाजरा इत्यादि। ये आपकी खरीफ की फसलें हैं। अभी हम इन पर ट्रिक को लेकर के बात करेंगे, वहाँ से और भी फसलों के बारे में आप चीज़ें जान पाएंगे। उसके बाद दिया है रबी की फसल। ये फसल जाड़े के प्रारंभ यानी अक्टूबर नवंबर में बोई जाएँगी। याद रखें, जब खरीफ की फसल जो है अक्टूबर नवंबर में काटी जाएगी, तब रबी की फसल जो है वो बोई जाएगी अक्टूबर नवंबर में। तथा गर्मी के प्रारंभ यानी मार्च और अप्रैल में ये फसल काट ली जाएगी। इनको अपेक्षाकृत पानी की कम आवश्यकता होती है, जैसे गेहूँ, चना, मटर, सरसों आदि रबी की फसलें हैं। तो ये हो गई रबी की फसलें। उसके बाद आएगा जायद की फसलें। ये फसलें गर्मी के प्रारंभ यानी मार्च अप्रैल, जब हम रबी की फसल को काटेंगे मार्च अप्रैल में, तब हम जायद की फसल को बोना प्रारंभ करेंगे मार्च अप्रैल में। इस चीज़ से भी आप इन चीज़ों को याद रख सकते हैं। तो यहाँ कहा गया है ये फसलें गर्मी के प्रारंभ यानी मार्च अप्रैल में बोई जाती हैं तथा वर्षा के प्रारंभ यानी जून जुलाई में काट ली जाती हैं, जैसे भिंडी, करेला, ककड़ी, तरबूज, खरबूजा आदि। क्योंकि ये जायद की फसलें ये गर्मी में बोई जाती हैं, तो गर्मी में जो भी चीज़ें आपको मिले इनमें आप इंक्लूड कर सकते हैं। इन्हें सिंचाई के लिए पानी तो चाहिए, साथ साथ तेज़ धूप व गर्म हवा भी चाहिए, इसीलिए इन्हें जायद की फसलें कहा जाता है। तो Crop Cycle में ये जो फसलों का वर्गीकरण किया गया है तीन प्रकार से, इनमें ज़्यादातर आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं, तो आप इस चार्ट को ज़रूर पढ़ें। ठीक है, आगे हम कुछ और चीज़ें देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Crop Cycle दिया हुआ है फसलों के वर्गीकरण का। यहाँ पर आप देख सकते हैं खरीफ की फसल मैंने बताया था जुलाई अगस्त में जो है इनकी बुआई होगी और अक्टूबर नवंबर में इनकी कटाई हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट फसल आएगी वो है अक्टूबर नवंबर में रबी की फसल, ये मार्च और अप्रैल में काटी जाएगी। उसके उसके बाद मार्च अप्रैल में जो है वो जायद की फसल बोई जाएगी और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये इसी तरह से इसी क्रम में ये साइकिल चलता जाएगा। तो इस तरह से आप इन चीज़ों को याद रख सकते हैं। ठीक है, चलिए हम कुछ और चीज़ें देखेंगे। उसके बाद आगे दिया है आइए जानिए फसल उपजाने के तरीके, यानी किसी भी फसल या अनाज को उपजाने के लिए सर्वप्रथम मिट्टी एवं मौसम की जानकारी भी हमें आवश्यक है। यहाँ पर बताया गया है कि मिट्टी तरह-तरह की होती है। आप अलग-अलग खेतों से मिट्टी एकत्र करके देखिए। यहाँ पर तीन कॉलम बने हुए हैं, एक तरफ मिट्टी दिया हुआ है कि कौन-कौन सी मिट्टी है, बलुई मिट्टी, चिकनी मिट्टी, सिल्ट मिट्टी और दोमट मिट्टी। मिट्टी की पहचान आप कैसे करेंगे और मिट्टी की वजह से जो फसलें उगेंगी, कौन सी मिट्टी में कौन सी फसल उगेगी, उनका वर्णन किया गया है। तो यहाँ पर पहली मिट्टी है बलुई मिट्टी।
अगर हम बात करें बलुई मिट्टी की तो बलुई मिट्टी की पहचान क्या होगी? मिट्टी के बड़े बड़े कण, बालू की मात्रा अधिक होगी। ठीक है, उगने वाली फसलें हैं तरबूज, खरबूजा और बाजरा, इस तरह से कई सारी फसलें। फिर दूसरी है चिकनी मिट्टी। मिट्टी के कण छोटे, बालू की मात्रा जो होगी अपेक्षाकृत कम होगी। इसमें होगा गेहूं, चना, मटर, धान, ये फसलें उगेंगी। सिल्ट मिट्टी महीन कण वाली मिट्टी होती है, इसमें गेहूं और गन्ना आदि फसलें उगेंगी। और लास्ट में है दोमट मिट्टी। बलुई मिट्टी, चिकनी मिट्टी तथा सिल्ट मिट्टी मिले जुले, इन सभी का मिक्सचर होता है दोमट मिट्टी। इसमें धान, कपास, गन्ना इत्यादि फसलें उगेंगी। तो इस तरह से तरह तरह की मिट्टी में तरह तरह की फसलें उगाई जाएंगी। चलिए हम नेक्स्ट चीज़ें देखेंगे। यहाँ पर दिया है मौसम के अनुसार फसलों की बुआई। भारत की अलग अलग भागों में अलग अलग फसलें होती हैं। ये फसल वहाँ की मिट्टी एवं मौसम पर निर्भर करती हैं। पानी एवं तापमान की आवश्यकता अनुसार फसलें अलग अलग समय में बोई जाती हैं। ऋतुओं यानी मौसम के आधार पर फसलों को तीन भागों में बांटा गया है, खरीफ की फसल, रबी की फसल और जायद की फसल। तो यहाँ पर आप पहला देख पा रहे हैं फसलों के नाम। ये खरीफ की फसल हमने इसको लेकर के बात की है। ठीक है, आप इस तरह से चार्ट भी बना करके tlm बना सकते हैं। खरीफ की फसल जो होगी ये जुलाई अगस्त के प्रारंभ में बोई जाएगी और जाड़े के प्रारंभ में यानी अक्टूबर नवंबर में काट ली जाएगी। ठीक है, इन फसलों में धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंग, उड़द, गन्ना, कपास, तंबाकू, जूट इत्यादि फसलें होंगी। उसके बाद दूसरी है रबी की फसल। ये फसलें नवंबर में जब खरीफ की फसल काटी जाएगी तब अक्टूबर नवंबर में ये फसलें बोई जाएंगी। रबी की फसलें जैसे गेहूं, जौ, चना, मटर, अलसी, अरहर, राई, सरसों, आलू इत्यादि ये फसलें देखने को मिलती हैं। लास्ट में है जायद की फसलें। ये फसलें गर्मी के प्रारंभ यानी मार्च अप्रैल में बोई जाएंगी तथा वर्षा के प्रारंभ यानी जुलाई अगस्त में काट ली जाएंगी। ये होंगी ककड़ी, खरबूजा, तरबूज, सब्जियां, ठीक है, मौसमी। तो ये हो गई जायद की फसल। तो इस तरह से यहाँ पर इन चीज़ों से भी आप याद रख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हम ट्रिक पहले देख लेते हैं, उसके बाद अपने tlm को लेकर के बात करेंगे। यहाँ पर हम पहली फसल की ट्रिक देखेंगे। यह फसल जून जुलाई यानी खरीफ की जो फसल है वो मैंने बताई थी जुलाई अगस्त या जून जुलाई में बोई जाएगी और अक्टूबर नवंबर या नवंबर दिसंबर में काट ली जाएगी। इन फसलों में अरहर, गन्ना, धान, बाजरा, ज्वार, मक्का, तिलहन ये फसलें आएंगी। तो इनको याद करने की एक ट्रिक दी है, अरे गधा बाजा मत बजा। तो अरे में जो अर है वो है अरहर, ठीक है, गा से हो जाएगा गन्ना, धा से हो जाएगा धान, बा से हो जाएगा बाजरा, जा से हो जाएगा ज्वार और मत में माँ से मक्का और ता से तिलहन, ठीक है। और जो ये ब्लैक से लिखा हुआ है इसको आप छोड़ दीजिएगा। तो इस तरह से ये हो जाएंगी खरीफ की फसलों को याद करने की एक छोटी सी ट्रिक। उसके बाद और चीज़ें हम देखेंगे। उसके बाद आएगा रबी की फसलें आप किस तरह से याद रखेंगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करें रबी की फसलों की, तो रबी की फसलें, यह फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं और मार्च अप्रैल में काट ली जाती हैं। इन फसलों में आलू, जौ, सरसों, चना, राई, गेहूं, मटर ये फसलें देखने को मिलती हैं। इसकी ट्रिक है आज सच में राई में गेम खेला। तो आ से हो जाएगा आपका आलू, ठीक है, जा हो जाएगा जौ, सच में सा से सरसों, चा से चना, में आप खाली छोड़ दीजिएगा, राई पूरा पूरा आ जाएगा, ठीक है, और गेम में गा से गेहूं और मा से मटर। तो इस तरह से जो रेड कलर से लिखा हुआ है आप इन चीज़ों को फॉलो कर लीजिएगा। आप इनको कॉपी में याद करिएगा, लिख करके आपको ये ट्रिक अच्छे से याद आ जाएगी, ठीक है, और प्रैक्टिस भी हो जाएगी। आप फसलों को याद करने की इस ट्रिक से अगर पढ़ेंगे तो आप इन चीज़ों को भूलेंगे नहीं। उसके बाद हम देखेंगे लास्ट में जायद की फसल। इसमें दिया है यह मई जून या फिर अप्रैल मई में बोई जाएंगी, ठीक है, और जून जुलाई में या जुलाई अगस्त में काट ली जाएंगी। इन फसलों में है तरबूज, उड़द, खीरा, खरबूजा, ककड़ी, राई, मूंग। इनकी ट्रिक यहाँ पर दी हुई है, ताऊ खीरा खाकर मरे, ठीक है। ता से हो जाएगा पूरा पूरा तरबूजा, ऊ से उड़द, खा से खीरा, पूरा खीरा आ जाएगा, ठीक है, पूरा खीरा आ जाएगा। और खाकर में खा से खरबूजा, का से ककड़ी, रा से राई और मरे में माँ से मूंग, रा आप खाली छोड़ दीजिएगा। तो इस तरह से इस ट्रिक के माध्यम से आप जायद की फसलों को याद कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट में एक और फसल आएगी जो कि नकदी फसलें कहलाएंगी। तो इसमें वह फसल जो व्यापार के उद्देश्य से किसानों द्वारा बोई जाती है नकदी फसल कहलाती है। यानी एक तरफ से आप कह सकते हैं नगद प्राप्त करने हेतु ये फसलें बोई जाती हैं, किसान इनको बोता है बेचने के उद्देश्य से। इनमें कपास, गन्ना, जूट, तंबाकू ये फसलें आएंगी। ट्रिक तो इसमें ट्रिक है कागज़ में तंबाकू। तो यहाँ पर का से हो जाएगा कपास, गा से गन्ना, जा से जूट, ठीक है, माँ खाली छोड़ना है और तंबाकू को पूरा पूरा आपको लिखना है। तो इस तरह से आप इस ट्रिक के माध्यम से नकदी फसलों को याद कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हमारे जितने भी फसलें थी उनको याद करने की ट्रिक को लेकर के मैंने बात की है। चलिए यहाँ पर हम अपने tlm को देखेंगे।
तो दोस्तों ये रहा फसल चक्र यानी Crop Cycle या फसलों के प्रकार का tlm या मॉडल, जिसे आप तैयार करेंगे अपने टीचिंग के लिए या फिर अपने वाइवा या प्रैक्टिकल के लिए भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा टॉपिक है अगर हम बात करें साइंस सब्जेक्ट की या फिर s.st यानी सोशल साइंस विषय की। चलिए यहाँ पर तो हमने इसका जो है tlm कॉपी देखी है, ओरिजिनल भी हम इसे देख लेते हैं एक नज़र।
दोस्तों ये रहा आपका tlm या मॉडल जो कि आप फसल चक्र यानी Crop Cycle के लिए तैयार करेंगे। इसे आप फसलों के प्रकार या फसलों के वर्गीकरण के लिए भी बना सकते हैं। यहाँ पर मेनली आपका फसल के जो भी प्रकार हैं, जैसे खरीफ की फसल, जायद की फसल और रबी की फसल, इन सभी फसलों का वर्गीकरण किया गया है। इस तरह से आप फसलों के प्रकारों के लिए या फसल चक्र के लिए अपने tlm यानी चार्ट या मॉडल को तैयार करेंगे। आप इन चीजों को पास से भी देख सकते हैं। आप चाहें तो फसल चक्र की जो मैंने परिभाषा बताई थी उसको भी आप लिख सकते हैं, अदरवाइज आप अपने शब्दों में भी बता सकते हैं। तो ये हो गया आपका tlm या मॉडल। आप इसको अच्छे से देख लीजिए, ठीक है, और बिल्कुल आप इसी तरह से इसे तैयार करेंगे। यहाँ पर इन सभी को वर्गीकृत किया गया है, आप इस तरह से इन चीजों को दिखा सकते हैं। तो उम्मीद है आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल Study With Swati को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे। साथ ही वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। साथ ही आप मुझे टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, मुझे मेरे नाम से Study With Swati के नाम से, जहां पर आपको सभी वीडियो का लिंक प्रोवाइड करा दिया जाता है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, keep watching and share to others.